Audio Jungle.
नमस्कार। NEWS 20 BIHARKIAWAZ में आपका स्वागत है। हम हाजिर हैं आपके सामने अभी तक की कुछ प्रमुख खबरों के साथ। इस वक्त की सबसे बड़ी खबर बिहार के समस्तीपुर जिला से आ रही है, जहां उजियारपुर थाना क्षेत्र में विगत दिनों हुए महिला हत्याकांड की जांच करने जिला पुलिस कप्तान हृदयकांत गुरुवार 28 अप्रैल 2022 को पतैली पश्चिमी पंचायत स्थित कोरबद्धा गांव पहुंचे, जहां उन्होंने घटनास्थल का बारीकी से मुआयना किया तथा थाना अध्यक्ष उजियारपुर अनिल कुमार व एसडीपीओ दल सिंह सराय दिनेश कुमार पांडे को आवश्यक दिशा निर्देश भी दिए। वहीं घटनास्थल पर उपस्थित मृतका के पुत्र से भी उन्होंने घटना से संबंधित आवश्यक पूछताछ किया। वहीं इस संबंध में एसडीपीओ दिनेश कुमार पांडे ने बताया कि इस हत्याकांड में नामजद अभियुक्तों में से एक अभियुक्त अभिषेक कुमार को गिरफ्तार कर जेल भेज दिया गया है तथा एक अन्य प्राथमिकी अभियुक्त हेमंत कुमार को भी बहुत जल्द गिरफ्तार कर लिया जाएगा। वहीं दो अन्य अज्ञात अभियुक्तों की पहचान की जा रही है, बहुत जल्द उसे भी गिरफ्तार कर लिया जाएगा। ज्ञात हो कि बीते दिनों उजियारपुर थाना क्षेत्र के पतैली पश्चिमी पंचायत स्थित कोरबद्धा गांव में बदमाशों ने एक गूंगी महिला की उस समय हत्या कर दी थी, जब वह जानवरों का चारा लाने अपने घर से करीब 200 मीटर घर के सामने गाछी बाध में गई हुई थी। अभी तक के लिए बस इतना ही। कुछ देर बाद हम फिर हाजिर होते हैं कुछ अन्य खबरों के साथ। तब तक बने रहिए NEWS 20 BIHARKIAWAZ के साथ। नमस्कार।
इस हत्या मामले में क्या कार्रवाई की गई है?
एक अभियुक्त गिरफ्तार कर जेल भेजा गया है, दूसरे अभियुक्त पर छापेमारी किया जा रहा है और अज्ञात का भी पता किया जा रहा है। बहुत जल्द गिरफ्तार करके जो है भेज दिया जाएगा जेल।